Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल और इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप यूज करते हैं vivo t2x 5g का फ़ोन और आप अपने फ़ोन को पावर बटन को लॉन्ग प्रेस कर जब करते हैं तो यहाँ पे आपको स्विच ऑफ या रीस्टार्ट करने का ऑप्शन नहीं मिलता है, बल्कि यहाँ पे आपको गूगल असिस्टेंट बार बार देखने को मिलता है। तो आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, आप अपने पावर बटन के द्वारा अपने फ़ोन को स्विच ऑफ या रीस्टार्ट कर सकते हैं। पहले हम अपने फ़ोन में इस सेटिंग को सही करेंगे, तो चलिए आपको दिखाते हैं कैसे आपको सही करना है। सबसे पहले सेटिंग ओपन करेंगे। सेटिंग ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस मिल जाता है। राइट साइड ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे सर्च बार दिख रहा होगा, सर्च बार पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है पावर बटन। आप पूरा पावर बटन लिख के सर्च कर सकते हैं या सिर्फ आप पावर लिखेंगे, स्पेलिंग आपको सही लिखनी है यहाँ पे। और इसके बाद यहाँ पे आप लिख देख सकते हैं press and hold power button का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप लोग press and hold power button का जो ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन है, या जहाँ कहीं भी आपको ये ऑप्शन दिखे इस पर आप लोग क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपकी स्क्रीन पर कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा एंड अगेन आप लोगों को ये ऑप्शन शो होगा, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जिसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉन्च गूगल असिस्टेंट है, press and hold power button पर ये सेट है, इसलिए गूगल असिस्टेंट ओपन होता है। हम इसको enable the power and emergency menu पर क्लिक करके ओके कर देंगे। इसके बाद हमारे फ़ोन में power and emergency menu set हो जाएगा। अब आप लोग के फ़ोन में देखिए, आप पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे रीस्टार्ट और पावर ऑफ करने का ऑप्शन मिलेगा। तो इस तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है।